नमस्कार दोस्तों, आपके YouTube channel self help में आपका फिर से स्वागत है। प्लांटेशन की अगली कड़ी में हम एक पौधे के बारे में जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। उसको चरक संहिता में कनक के नाम से और सुश्रुत संहिता में उन्मत्त नाम से वर्णित धतूरा शिवप्रिय है, जिसका वानस्पतिक नाम Dhtura_metal है और ये सोलानेसी प्रजाति से संबंधित है और एक विषैला पौधा है। हिंदी में इसको धतूरा कहते हैं, अंग्रेजी में इसको Apple Thorn के नाम से जान जानते हैं। यह पुष्प के आधार पर पांच प्रकार का होता है, लेकिन आज हम जिसकी बात करेंगे वो है सफ़ेद पुष्प वाला धतूरा। ये सफ़ेद पुष्प है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसके अंदर परागकण है। देखिए साथियों, ये बहुत ही काम की काम का पौधा है। अब हम बात करते हैं इसके आयुर्वेदिक पौधे के गुणों के बारे में। देखिए साथियों, ये जैसे कान की पीड़ा होती है, कान में सूजन होती है, मवाद होती है, फफूंद होती है, उसमें बहुत ही कारगर है। उसके लिए हम इसका प्रयोग, देखिए इसके पत्ते होते हैं, उसका सौ ग्राम रस निकालना चाहिए। ये जैसे कि आपके पत्ते हैं, ये सब पत्ते दिख रहे हैं, इनको कूट पीट के सौ ग्राम रस निकाल ले। उसके बाद उसमें पच्चीस ग्राम लहसुन की कलियाँ और दस नीम की पत्तियाँ, पचास ग्राम सरसों का तेल आदि को लेकर किसी बर्तन में लेकर धीमी आंच में मिलाकर पका ले। और जब ये तेल लाल सुर्ख हो जाए तो इसे एक शीशी में ठंडा करके शीशी में भर ले। ये कान की पीड़ा को ख़त्म करने वाला बहुत ही दिव्य औषधीय तेल है। इसका, इस तेल का उपयोग कान दर्द, कान में मवाद आदि में किया जा सकता है। अस्थमा, खांसी, कफ में भी बहुत ही उपयोगी है, लेकिन इसका ज़्यादा उपयोग करने पर ये विषैला होने के कारण पागलपन की स्थिति ला देता है। इसलिए हमें इसे चिकित्सीय परामर्श के अनुसार इसका उपयोग करना चाहिए। अब इसका प्रयोग हम देखेंगे पत्तियां और फल। पत्तियों के बारे में हमने पढ़ा, देखा, ये फल है इसका, इस प्रकार से कांटे लगे होते हैं। सूखने के बाद इसके बीज निकाल लेते हैं। उनको हमें क्या करना है, पत्तियां और फल लेकर बराबर मात्रा में सूखा देना छाया में, और फिर कूट कर हांडी में डालकर आग पर रख देते हैं। और जब ये अच्छी तरह से जल कर राख बन जाए, इस राख को शीशी में भर लेते हैं। फिर इस राख का आधा ग्राम से कम शहद के साथ चाट लेने से अस्थमा, कफ, पुराना जुकाम के साथ के लिए अचूक व रामबाण औषधि है। किसी को अस्थमा का अटैक हुआ है तो उन्हें धतूरे के पत्ते का महीन चूर्ण चिलम में भरकर पिला, पिलाने से तुरंत राहत मिलती है। देखिए, चिलम चिलम का उपयोग आयुर्वेद में ही हुआ था, लेकिन आजकल लोग इसका तंबाकू पीने में उपयोग करते हैं, जो स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है। साथियों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि हर एक वीडियो आप तक पहुंचता रहे। साथियों, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आयुर्वेद में योग है, प्राणायाम है, औषधियाँ हैं, लेकिन किसी व्यक्ति का कामुकता खत्म हो जाती है, शरीर जवाब दे जाता है, शरीर काम नहीं करता, नसें कमज़ोर पड़ जाती है, उसमें भी धतूरा बहुत ही उपयोगी है। इसके लिए हमें क्या करना, धतूरे के बीज को निकालना है और बीज को एक मिट्टी की हांडी जिसके पेंदे में छेद हो रहे हो उनमें बीज भर दे। उसके बाद किसी बर्तन के ऊपर रख कर ज़मीन में गाड़ दे। ये फल है, इसको सूखने के बाद इसके बीज निकाले जाते हैं और उनको हांडी में भर के बर्तन पर रख दे। गाड़, ज़मीन में गाड़ने के बाद चारों तरफ कंडू से आग लगा दे। आग लगने से इन बीजों में जो तेल है वो रिस कर स्वतः ही नीचे वाले बर्तन में चला जाएगा। इसको पाताल यंत्र <clears throat> का सरल यंत्र कहते हैं। और इस तेल को नीचे बर्तन में इकट्ठा करते हैं और इस तेल को हम अगर हमारे जिस व्यक्ति की नसें कमज़ोर है, नसों में दर्द रहता है, उनकी तलवों में लगाने मात्र से उनमें ये सारी की सारी बीमारियाँ ख़त्म हो जाती है। और ये तेल केवल पुरुषों के लिए काम आता है। ये है चर्म रोग और विषैले जीवों को काटने पे भी इसका उपयोग लिया जाता है। जिनको अर्थराइटिस है, उनके घुटनों में दर्द रहता है, जिनके जोड़ों में दर्द रहता है, इसके पत्तों को, ये पत्ते जो आपने देखे, मैंने दिखाए हैं, ये सारे पत्ते हैं, इनको तोड़कर इस पर सरसों का या तिल्ली का तेल लगा के थोड़ा धीमी आंच पे गर्म करके गुन हो जाए, तब उसको जहाँ दर्द होता है वहाँ पर, जैसे मेरा यह हाथ है, जैसे यहाँ हाथ पे यहाँ दर्द है तो यहाँ पे रख देते हैं पत्ते इस प्रकार से, इस प्रकार से, तो ये दर्द ठीक हो जाता है। किसी के शरीर में गांठ हो जाती है, दर्द बहुत होता है, आसानी से पकती नहीं है, मवाद बाहर नहीं आ पाता है, तो उसमें भी इस और गांठ का कैंसर बनने का खतरा रहता है, तो उसमें भी इसके पत्ते हमें क्या करना है, तोड़ने हैं इस प्रकार से और इन पे तेल लगाना है इस तरफ से आगे वाली पे, और इसको गर्म करके जहाँ गांठ है वहाँ एक दो दिन बांधने पर गांठ जो है पक जाती है और उसमें से मवाद के रूप में मलबा बाहर निकल जाता है और आपका दर्द ख़त्म हो जाता है और गांठ का नामो निशान मिट जाता है। और ये नारू रोग में भी बहुत उपयोगी है। इसके साथ साथियों, हमारा हौसला बढ़ाने के लिए एक लाइक जो ज़रूर बनता ही है। यह जिन माताओं बहनों को बार बार गर्भपात हो जाता है और वो उनके घर में इस वजह से ग्रह क्लेश होता है, मानसिक अशांति होती है, उनके लिए भी धतूरा बहुत ही उपयोगी है। इसमें साथियों, इसको आपको कुछ करना नहीं, खाना नहीं, कुछ ना ही इसका रस लेना है, जूस लेना है, ना ही इसको खाना है। आपको क्या करना है, जहाँ धतूरा मिल जाए उसकी जड़ को आपको काम में लेना है, जड़ निकाल लेनी है। उस जड़ को गर्भ धारण करने से लेके संतान प्राप्ति तक आपको अपनी कमर में उस जड़ को बांध लेना है। इससे इससे आयुर्वेद में अचूक उपाय बताया है, तो इसे माताएं बहनों को आसानी से गर्भपात होने से बच सकती है। तब तक अब हम यहीं विदा दीजिए साथियों, फिर मिलेंगे अगले पौधे के वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।